अम्रुता जी नमस्कार नमस्कार मोधी जी आप बहुत अभारी हूँ आप मुझे चांस दिये हैं लोकों की सिवा करने के लिए हम हन्रिट पसंड कोशिश करेंगे अभी तो हम निकले हैं तो एक बीजेपी को उनका पिता का दिहान्त हो गया हम इधर ही आए हुए हैं तो अभी वाकर्स जाके हम प्रचार में ही निकलेंगे अम्रुता जी आप महराजा कृष्णराय चंची की विरासत को आगे ले जा रही हैं एक बात आपको हम शेयर करना चाहेंगे हम क्या कह सकते हैं जी जी जुरूर मुझे अच्छा लगेगा ये जो महराजा कृष्णरा का हम सामिली है तो उसका भी ये लोग जिरोद कर रहे हैं क्या बोल रहे हैं कि वो बिटिश के साथ दिया था फिर वो मने हम लोगों को गदार समझते हैं क्यों क्या वो नहीं बोल रहे हैं इतना जमीन दान किया इतना सब लोगों के लिए किया भलाई के लिए किया वो सब नहीं बोल रहे हैं लेकिन क्या बोल रहे हैं तो हम बोला कि क्यों किया ऐसा महाराजा कृष्णाचंडरा अगर नहीं करते हैं तो हमारा सनातन धर्मन तो पुरा खतम हो जाता है कि नहीं तो वो बात है क्योंकि तपता वो जो नवाब थे सिराजुद दौला तो वो तो बहुत अत्याचारी बात सभी ने किया जगज सेट भी थे और राजाओं थे तो उसी सभी के महनत से ये काम सफल हुआ तो अगर नहीं होता आज हम हिंदू नहीं रह पाते हमारा भाशा दूसरा होता हमारा बेश भुशा एकदम अलग होता और सभी अलग हो जाते हम तो दूसरों के अधिन रहत नहीं बात है अमृता जी बच्पन में हमारी हां हम लोगों को जो पढ़ाया जाता था उसमें कृष्णचंद राय की समाज सुधार का काम बंगाल के विकास का काम बंगाल के विकास के मोडेल यह सब सुनने को मिलता था बच्पन में अब देखिए ये बोटमेंग्की पाप आरोप लगाएंगे और तीन सो साल पहले की घटना निकालेंगे दो सो साल पहले की घटना निकालेंगे और बदराम करने का प्रयास करेंगे बेखुद अपने जो बरतमान पाप है उसको छुपाने के लिए वह ऐसी चीजे ढूनते रहते हैं लेकिन जब भगवान राम की बात आती है भगवान राम की बात आती एक वो सबुद कहां है इतनी पुराणी बात क्यों निकलते हो लेकिन जब प्रशन जन्राइव की बात तो तुरंद धिकालते हैं । तो इस प्रकार से दोगलापन होता है और आपको इसका बिल्कुल मन में प्रेसर नहीं लेना चाहिए आप ने तो बंगाल का वुजवल भविश्या और आपका स्वयम का जीवन भी लोगों के लिए रहा है और आपके सामने बंगाल की जुरासत को बचाने की भी चुनोती है और आप इसे कैसे देख रही है हम प क्रॉप्षन हटाने के लिए है और बंचित लोगों के उपकार में आने के लिए है अपने देखा ओगा इन दिनों लड़ाई दो खेमों में बढ़ गई है एक हमारा खेमा है जो इस देश से ब्रस्टाचार को मिटाने के लिए कदम उठा रहा है और दूसरा हमारे सामने वाला खेमा है वो ब्रस्टाचारियों को बचाने के लिए इकटे होना एक दूसरे को बचाने के लिए लड़ाई लड़ना आरोप करना और जिनों ने पहले खुद ने आरोप किये थे वो भी उनको बचाने में लग गए हैं याने उनके लिए देश उनकी प्रात्विक्ता नहीं है सत्ता ही उनकी प्रात्विक्ता है और इसलिए चुनाओं में हमने प्रस्टाचार मुक्त भारत बनाने के लिए लड़ना ही आपको देख करी हम आये हैं जी अमृता जी मैं बहुत आपका अभारी हूँ क्योंकि हमारी टोली को आपने जब यह बताया तो मुझे जरूर लगा कि मुझे एक बार आपसे बात करनी चाहिए अमृता जी बंगाल के अन्य इलाकों के तरह क्रश्णान अगर मैं भी बीजेप अजी को बहुत उमत के नजर से देखा जाता है अब आप वहां लोगों से मिल रही हैं आपको भी लोगों का उच्छा उम फील होता होगा बहुत जैनों ने बोला हमको कि हमको बोला साख की घर देंगे नहीं दिया तो क्या बोले इसको अमृता जी मैं आपको एक बात बता हूँ है जी मैं लीकल एडवाइज ले रहा हूं हमने बंगाल में एडी वालों ने करीब 3000 करोड रुपिया इनका एटेज किया हुआ है अब ये पैसा गरीब आदमी का पैसा है किसी ने शिक्षक होने के लिए पैसा दिया किसी ने क्लार्क होने के लिए पैसा दिया वो सभी लोग जानते हैं वो एकदम सेड़ अप हो गया एकदम हाल छोड़ दिया हम जो देख रहे हैं टीमसी के उपर बहुत लोग नाराज है क्योंकि ये सब बहुत अच्छा क्यार हो रहा है तो मैं जो लिगल एडवाइज रह रहा हूं तो मेरी इच्छा यह ह अगर मुझे लिगल एडवाइज मिलेगी तो नई सरकार बनते ही जो भी कानूनी प्रावदान करना पड़ेगा कोई नियम बनाने पड़ेंगे तो मैं ये जो तीन हजार क्रोड रुपिया है जो गरीब लोगों का पैसा है और जिसने इस प्रकार का पैसा रिश्वत में द नहां है कि बंगाल के लोग विश्वास करें कि जो तीन हजार क्रोड रुपिया इड़ी ने अटेश किया हुआ है वो तीन हजार क्रोड रुपिया गरीबों का पैसा है बंगाल के और वो उनको वापिस देने के लिए कोई रास्ता में खो जूँँगा ये जुरू बताई है अपनी अपेक्षा हैं आपको बताते हैं क्या है मोद़ी की गरंटी को लेकर आपके लोग सखभागे शेत्रम लोगों तक बात पहुंची हगाए हाँ हाँ हम तो बोले हैं तो बोला मोडी जी की तरह हमारा भी guarantee है हम ज़रूर कोशिश करेंगे आपका सेवा में आने का अम्रताजी मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करकर के और मुझे भी स्वास है कि आप विजय हो करके आपके परिवार की जो बंगाल के सेवा करने की परंपरा रही है उस परंपरा को आप आगे बढ़ाएगी बस आप जीत करके आईए हम मिलकर के बंगाल के लोगों की बहुत सिवा करेंगे और आप भी जीतने के बाद पहले सो दिन में क्रिश्णनगर में क्या करना है उसका पूरा काम निकाल के रखिए मैं पूरी तरह आपके साथ खड़ा रहूंगा और उसमें से जो भी काम भारत सिर्काव को करने होंगे वो तुरंट कराने का हम प्रयास करेंगे आपका आशिरवाद मुझे चाहिए बस बस जनता का आशिरवाद हम सबको चाहिए जनता का आशिरवाद ही हमारी सब्सक्र बड़ी ताकत है लेकिन आप मुझे गाइज करिये ये हमारा रिक्वेस्ट है नई बेलकुल हम संपर्क में रहेंगे और मेरी आपको बहुत शुब काम रहें हैं बहुत बहुत धन्यवाज जी नमस्कार